तो रत्खडी गाओं में एक खास चमतकार हुआ खेतों को फाड़ कर निकली साई बाबा की एक अनुखी मूर्ती क्या है इसके पिछे का रहस्त चलिए आज के वीडियो में ये जानते हैं आप देख रहे हैं साई जीवनमला योटूब चेनल दरसल दोस्तों रत्खडी गाओं में खेत में 30 वर्ष पुरानी साई बाबा की मूर्ती जमीन से प्रगट हुई है ग्रामिड लोग इसे साई का चमतकार मान कर उनकी पूजा अराधना कर रहे हैं कुरूबार को गाओं के लोगों ने साई बाबा को भोग लगाया और खिजडी का प्रसाद बटाकर साई नात की पूजा चालू कर दी साथ ही अब उस गाओं के लोग चंदा इखटा करके साई बाबा की मंदिर बनवाना चाहते हैं दरसल भक्तो बाहर से बुलाए एक पंडित ने जमेन में साई बाबा की मूर्ती होने की बात कही थी उस पुजारी ने बाबा की मूर्ती को बाहर निकलवा कर समस्त ग्राम बासी से बाबा की पूजा अराधना करने को कहा था उस पुजारी ने ये भी बताया था कि अगर सभी मिलकर बाबा की पुजा करेंगे तो आपके गाउं में जो आर्थिक संकट आ रहे हैं वो सब दूर हो जाएंगे उने उनकी बातों पर आन नहीं दिया लेकिन एक दिन गाउं के एक व्यक्ति को बरसों पुरानी खेत के किनारे साइं बाबा की एक मूर्ती दिखाई दी आला की बाबा की मूर्ती को प्रगट होते किसी ने देखा नहीं है लेकिन जब ग्रामिडों को इसके बारे में पता चला तो पूरे गाउं में इस बात की चर्चा जोरो सोरों से होने लगी और ये चर्चा का एक प्रमुख रिसे बन गया और उसे देखने के लिए पूरे गाउं के लोग उस खेत में उमर पड़े अपने आप जमीन से निकले साइं बाबा की मूर्ती को बात को वे सभी लोग उस पुजारी की बात से जोड़ कर देखने लगे और अब उस गाउं के सभी लोग अपने घर से निकल कर हर गुरुबार को साइं नात की पुजा अरचना चालू की और बाबा को भोग लगा कर सभी में वितरन करने का कार चालू कर दिया वहां के लोगों ने इसे साक्षाद शिरडी के साइं बाबा का चमतकार मानकर बाबा का भब मंदिर बनाने का निर्णे लिया है वहां के लोगों का कहना है कि वे गाउं के हर वेक्ती से चंदा इखटा करके साइं नात की एक भब मंदिर बनवाएंगे आपका क्या मानना है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें अपनी दोस्तों में शेयर करें हम बिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जैसा इराम कर दोस्तों में जरूर बाइक करें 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 कर दो